हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो आइए बच्चों, आज के अध्याय में हम पढ़ने वाले हैं अविकारी शब्द। क्या होते हैं अविकारी शब्द? आइए पाठ के ज़रिए जानें। तो बच्चों, जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन और कारक के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, गौर से सुनिएगा, कोई परिवर्तन नहीं होता, उन्हें अविकारी शब्द या अवयव कहा जाता है। हमारे पास दो कॉलम दिए गए हैं, यानी कि खंड। आइए इनके ज़रिए जानें क्या है अविकारी शब्द। क खंड में बालक मधुर गीत गाता है, ख में बालिका मधुर गीत गाती है। क में मेरे दोस्त के लिए पानी लाओ और खंड ख में मेरे दोस्तों के लिए पानी लाओ। खंड क में नौकरानी दाल और रोटी बना रही है और खंड ख में है वाक्य कि नौकरानी ने दाल और रोटी बनाई। तो बच्चों, इन दोनों खंडों के वाक्यों के लिंग, वचन और कारक में परिवर्तन करके क खंड और ख खंड के वाक्य बनाए गए हैं। किंतु इन वाक्यों में मधुर के लिए तथा और पर इस परिवर्तन का कोई प्रभाव नहीं पड़ा है, अतः यह अविकारी शब्द हैं। अविकारी शब्द पाँच प्रकार के होते हैं: क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक और निपात। आइए एक एक करके इनको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे क्रिया विशेषण क्या है। तो बच्चों, परीक्षाएँ निकट है, सक्षम भीतर बैठा पढ़ाई कर रहा है, उसकी बहन भी पढ़ रही है। वे दोनों अच्छे अंक लाने के लिए खूब मेहनत कर रहे हैं। वे अपना पाठ ध्यानपूर्वक पढ़ते हैं। वे आजकल खेलते भी नहीं हैं। तो बच्चों, इस अनुच्छेद में निकट, भीतर, खूब, ध्यानपूर्वक और आजकल शब्द क्रियाओं की विशेषता बता रहे हैं। अतः ये क्रिया विशेषण शब्द हैं। अर्थात अर्थात ऐसे अविकारी शब्द जो क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण शब्द कहते हैं। आइए चलिए क्रिया विशेषण के भेद जान लेते हैं। क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं: रीतिवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। अब एक एक करके हम इनको विस्तार पूर्वक जानेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे रीतिवाचक क्रिया विशेषण के बारे में। तो बच्चों, जिन क्रिया विशेषण शब्दों से क्रिया के होने की रीति या ढंग का पता चलता है उन्हें रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे बच्चा आजकल रोने लगा, रोहन हँसते हुए बोला। तो इन वाक्यों में अचानक तथा हँसते हुए शब्द क्रिया के होने की रीति का बोध करा रहे हैं, अतः ये रीतिवाचक क्रिया विशेषण शब्द है।
दूसरे नंबर पे आता है कालवाचक क्रिया विशेषण। जिन क्रिया विशेषण शब्दों से क्रिया के होने के समय का पता चलता है, उन्हें कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे अध्यापकों का सरा आदर करना चाहिए, अजीत प्रतिदिन व्यायाम करता है। तो इन वाक्यों में सदा तथा प्रतिदिन शब्द क्रिया के होने के समय का बोध करा रहे हैं, अतः ये कालवाचक क्रिया विशेषण शब्द है। तीसरा है स्थानवाचक क्रिया विशेषण। अर्थात जिन क्रिया विशेषण शब्दों से क्रिया के होने की दिशा या स्थान का पता चलता है, उन्हें स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे सड़क पर दाएं बाएं देखकर चलना चाहिए, मम्मी आसपास ही गई है। इन वाक्यों में दाएं बाएं तथा आसपास शब्द क्रिया की होने की दिशा व स्थान का बोध करा रहे हैं, अतः यह स्थानवाचक क्रिया विशेषण शब्द हैं। चौथा है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। जिन क्रिया विशेषण शब्दों से क्रिया की मात्रा या परिमाण का पता चलता है, उन्हें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे चाय में चीनी कम डालें, राघव का भाई बहुत बोलता है। तो इन वाक्यों में कम तथा बहुत शब्द क्रिया की मात्रा का बोध करा रहे हैं, अतः ये परिमाणवाचक क्रिया विशेषण शब्द हैं। चलिए अब विशेषण और क्रिया विशेषण में एक बार अंतर भी जान लेते हैं। तो बच्चों, विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, जबकि क्रिया विशेषण शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं। गौर कीजिएगा, विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, जबकि क्रिया विशेषण शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं। एक ही शब्द का प्रयोग विशेषण और क्रिया विशेषण दोनों के रूप में हो सकता है। जैसे कि विशेषण शब्द है, सागर ने अच्छा निबंध लिखा, ये क्रिया विशेषण में भी आएगा। जैसे नेहा ने गाना अच्छा गाया, इसमें अच्छा शब्द विशेषण में भी आया और क्रिया विशेषण में भी। अगला वाक्य है जैसे कटोरी में कम सब्जी है, क्रिया विशेषण में भी आ सकता है। सीमा ने खाना कम खाया, तो कम शब्द विशेषण में भी आया और क्रिया विशेषण में भी। तो ये था क्रिया विशेषण और उसके भेद। अब हम पढ़ेंगे संबंध बोधक के बारे में। बच्चों, संबंध बोधक को जानने के लिए चित्र के माध्यम से एक अनुच्छेद पढ़ते हैं। सामने एक चित्र दिया गया है, उसी पर आधारित एक अनुच्छेद को हम पढ़ लेते हैं। जैसे सोनिया घर के बाहर खेल रही है, तभी तेज आंधी के साथ बारिश भी आ गई। सोनिया का डर के मारे बुरा हाल हो गया, उसकी मम्मी उसे घर के अंदर ले गई। तो इन वाक्यों में के बाहर, के साथ, के मारे और के अंदर शब्द संज्ञा शब्दों के साथ प्रयुक्त होकर उनका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों के साथ जोड़ रहे हैं, अतः ये संबंध बोधक शब्द हैं। अर्थात अर्थात ऐसे अविकारी शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ आकर उनका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों के साथ बताते हैं, संबंध बोधक शब्द कहलाते हैं। अर्थ की दृष्टि से संबंध बोधक शब्दों को अनेक वर्गों में विभाजित किया जा सकता है, जिनमें से कुछ इस प्रकार है। पहला है कालवाचक। कालवाचक में कौन कौन से शब्द आते हैं? इसमें शब्द आते हैं के पीछे, के आगे, के बाद, के पहले। इस तरह के शब्द कालवाचक में आते हैं। दूसरा आता है स्थानवाचक। इसमें आने वाले शब्द हैं के नीचे, के ऊपर, के भीतर, के बाहर। तीसरा दिशावाचक। इसमें आते हैं शब्द की तरफ, की ओर, के निकट, के सामने। चौथे नंबर पे साधनवाचक। इसमें आते हैं शब्द के हाथ, के माध्यम, के द्वारा, के सहारे। पांचवें नंबर पे समतावाचक। इसमें आने वाले शब्द हैं की भांति, के तुल्य, के सदृश, के समान। छठे नंबर पे संगवाचक। इसमें शब्द आते हैं के सहचर, के सहित, के समेत, के साथ। सातवें नंबर पे आते हैं विरोधवाचक शब्द। इनमें आने वाले शब्द हैं का उल्टा, के प्रतिकूल, के विरुद्ध, के खिलाफ। आठवां है हेतुवाचक। इसमें जो शब्द आते हैं वो हैं के वास्ते, के लिए, के मारे, के कारण आदि। चलिए अब क्रिया विशेषण और संबंध बोधक में अंतर समझ लेते हैं। तो बच्चों, जब किसी शब्द का प्रयोग क्रिया की विशेषता बताने के लिए किया जाता है तब वह क्रिया विशेषण कहलाता है। किंतु जब उसी शब्द का प्रयोग संज्ञा या सर्वनाम का वाक्य के अन्य शब्दों से संबंध बताने के लिए किया जाता है तब वह संबंध बोधक कहलाता है। जैसे आइए कुछ वाक्य पढ़े जो क्रिया विशेषण में भी आए हैं और संबंध बोधक में भी आए हैं। तो क्रिया विशेषण का पहला वाक्य है जैसे संजना बाहर बैठी हुई है। इसमें संबंध बोधक में कैसे आएगा ये? विद्यालय के बाहर वृक्ष लगाए जा रहे हैं, यानी कि कारक चिन्ह आ जाता है संबंध बोधक से पहले। मैंने ये फिल्म पहले भी देखी है, तो पहले क्रिया विशेषण। परीक्षा से पहले बहुत डर लगता है, से पहले संबंध बोधक। क्रिया विशेषण शब्द है अंदर आइए और संबंध बोधक सब घर के अंदर आ गए हैं, तो इसमें अंदर शब्द दोनों जगह है, लेकिन संबंध बोधक में कारक चिन्ह का प्रयोग साथ में होता है, ये याद रखिएगा। तीसरे नंबर पे आता है हमारा अवयव समुच्चय बोधक। चलिए समुच्चय बोधक को जानने के लिए दो चित्र हैं हमारे पास, उनको मध्यम बनाते हैं। पहले चित्र में वाक्य है वाणी और धानी बहन हैं। दूसरे चित्र में वाक्य है आप पिज्जा लेंगे या बर्गर। तो बच्चों, इन वाक्यों में और तथा या शब्द दो शब्दों तथा दो वाक्यांशों को जोड़ने का कार्य कर रहे हैं, अतः ये समुच्चय बोधक शब्द हैं। अर्थात अर्थात ऐसे अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्यांशों या वाक्यों को जोड़ते हैं उन्हें समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। चलिए बढ़ते हैं आप समुच्चय बोधक के भेद की ओर। तो बच्चों, समुच्चय बोधक के दो भेद होते हैं, समानाधिकरण समुच्चय बोधक, दूसरा होता है व्यधिकरण समुच्चय बोधक।
अब इन दोनों को भी हम विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे। सबसे पहले जानेंगे हम समानाधिकरण समुच्चय बोधक क्या है। बच्चों, जो समुच्चय बोधक शब्द दो समान वाक्यों या एक ही स्थिति के दो शब्दों को जोड़ते हैं, समानाधिकरण समुच्चय बोधक कहलाते हैं। जैसे कि वीणा और सचिन पढ़ रहे हैं। दीपक ने बहुत कोशिश की, परंतु पैसे ना जोड़ सका। तो इन वाक्यों में और शब्द एक ही स्थिति के दो शब्दों को जोड़ रहा है। कौन से दो शब्द? वीणा और सचिन को जोड़ रहा है। जबकि परंतु शब्द दो समान वाक्यों को जोड़ रहा है, दो वाक्यों को जोड़ा परंतु ने, अतः यह समानाधिकरण समुच्चय बोधक शब्द है। समानाधिकरण समुच्चय बोधक शब्द चार प्रकार के होते हैं। पहला है संयोजक, दूसरा विकल्पक, तीसरा होता है विरोध दर्शक और चौथा होता है परिणाम दर्शक। चलिए एक एक करके इन्हें भी जान लें। सबसे पहले जानेंगे हम संयोजक क्या है। तो बच्चों, जो समुच्चय बोधक शब्द दो शब्दों, वाक्यांशों अथवा वाक्यों में संयोग दर्शाते हैं, उन्हें संयोजक कहते हैं। जैसे नीलिमा व भारती मनाली जाएगी, राम लक्ष्मण तथा सीता वन को गए। तो इसमें व और तथा शब्द जो हैं वो संयोजक का कार्य कर रहे हैं। दूसरा है विकल्पक। जो समुच्चय बोधक शब्द दो शब्दों, वाक्यांशों अथवा वाक्यों में विकल्प दर्शाते हैं, विकल्प देते हैं, उन्हें विकल्पक कहते हैं। जैसे तुम पढ़ना चाहती हो या खेलना, इसमें दो विकल्प हैं, पढ़ना है या खेलना है। अध्यापक का कहना मानो अन्यथा पछताओगे, विकल्प है, या तो कहना मान लो या तो पछता लो। तो यहाँ पर या और अन्यथा ये दो शब्द विकल्पक हैं। तीसरा है विरोध दर्शक। बच्चों, दो समुच्चय बोधक शब्द पूर्व प्रयुक्त वाक्यांश या वाक्य में विरोध दर्शाते हैं, उन्हें विरोध दर्शक कहते हैं। जैसे चाय नहीं मिली किंतु कॉफी मिल गई, ईशान चित्र नहीं बनाता अपितु कविता लिखता है। इसमें किंतु और अपितु जो है विरोध दर्शक शब्द हैं। और चौथे नंबर पे आता है परिणाम दर्शक। जो समुच्चय बोधक शब्द पूर्व प्रयुक्त वाक्यांश या वाक्य का परिणाम बताते हैं उन्हें परिणाम दर्शक कहते हैं। जैसे गृह कार्य नहीं किया था अतः डांट खानी पड़ी, मंजू की माँ बीमार है इसलिए वह आज विद्यालय नहीं आई। इसमें अतः और इसलिए शब्द जो है वो परिमाण दर्शक है। अब दूसरे समुच्चय बोधक की ओर बढ़ते हैं जो है व्यधिकरण समुच्चय बोधक। जो समुच्चय बोधक शब्द एक या एक से अधिक आश्रित वाक्यों को, आश्रित यानी डिपेंड होने वाले आश्रित वाक्यों को प्रधान वाक्यों से जोड़ते हैं, व्यधिकरण समुच्चय बोधक कहलाते हैं। जैसे कि तुम्हें विश्राम करना चाहिए क्योंकि तुम बीमार हो, तो इसमें आश्रित वाक्य है, जैसे तुम्हें विश्राम इसलिए करना चाहिए क्योंकि तुम बीमार हो। अगला वाक्य है जैसे कि यदि पढ़ाई करोगे तो सफल हो जाओगे।
तो इन वाक्यों में क्योंकि तथा यदि तो शब्द आश्रित वाक्यों को प्रधान वाक्यों से जोड़ रहे हैं, अतः यह व्यधिकरण समुच्चय बोधक शब्द है। व्यधिकरण समुच्चय बोधक शब्द भी चार प्रकार के होते हैं। पहला है हेतु बोधक, दूसरा संकेत बोधक, तीसरा स्वरूप बोधक और चौथा है उद्देश्य बोधक। तो चलिए पहले हेतु बोधक की ओर बढ़े। हेतु बोधक क्या होते हैं? जो समुच्चय बोधक शब्द वाक्यों में क्रिया के कारण को प्रकट करते हैं उन्हें हेतु बोधक कहते हैं। जैसे मैं बीमार था इसलिए विद्यालय नहीं जा सका, दीनू मंदबुद्धि है इस कारण तुम उसे तंग कर रहे हो। तो पहले वाक्य में इसलिए और दूसरे वाक्य में इस कारण जो है वो हेतु बोधक है। दूसरा है संकेत बोधक, अर्थात जो समुच्चय बोधक शब्द किसी होने वाली बात की ओर संकेत करते हैं उन्हें संकेत बोधक कहते हैं। जैसे जब मिलने आओ तो दो दिन की छुट्टी लेकर आना, यदि कक्षा में प्रथम आना चाहते हो तो जी तोड़ परिश्रम करो। आगे बढ़ते हैं आप स्वरूप बोधक की ओर। तो बच्चों, जो समुच्चय बोधक शब्द पूर्व प्रयुक्त शब्द या वाक्यांश के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं उन्हें स्वरूप बोधक कहते हैं। जैसे ओस की बूंद ऐसे चमक रही थी मानो कोई मोती हो। रावण को दशानन अर्थात दस सिर वाला कहते हैं। तो इसमें मानो और अर्थात शब्द जो है वो स्वरूप बोधक है। चौथे नंबर पे आता है उद्देश्य बोधक। बच्चों, जो समुच्चय बोधक शब्द वाक्यों में कार्य करने का उद्देश्य बताते हैं या दर्शाते हैं उन्हें उद्देश्य बोधक कहते हैं। जैसे कि शीघ्र चलो ताकि जयपुर की गाड़ी पकड़ सको। विनय जल्दी जल्दी लिख रहा है जिससे उसका पेपर पूरा हो जाए। तो इसमें ताकि और जिससे उद्देश्य बताने का कार्य कर रहे हैं तो ये उद्देश्य बोधक शब्द है। आगे बढ़ेंगे अब हम विस्मयादि बोधक की ओर और जानेंगे क्या होते हैं विस्मयादि बोधक शब्द। आइए विस्मयादि बोधक को भी जानने के लिए चित्र के अनुसार दिए अनुच्छेद को पढ़कर इसको समझ लेते हैं। तो चित्र के माध्यम से क्या कहा गया है? अरे तुम कब आए, इसमें एक बच्ची लड़के से कह रही है, तो इसी पर आधारित है अनुच्छेद। अरे तुम कब आए, इस वाक्य में अरे शब्द मन के भाव को प्रकट कर रहा है, अतः यह शब्द विस्मयादि बोधक है। अर्थात अर्थात जिन अविकारी शब्दों से हर्ष, विस्मय, शोक, भय, घृणा, स्वीकृति, ग्लानि आदि मनोभाव प्रकट होते हैं उन्हें विस्मयादि बोधक शब्द कहते हैं। अब इसमें याद रखने वाली बात यह है कि विस्मयादि बोधक शब्दों के पश्चात विस्मयादि बोधक चिन्ह अवश्य लगाया जाता है। और क्या होता है विस्मयादि बोधक चिन्ह? एक डंडा और नीचे बिंदु। और विस्मयादि बोधक शब्द प्राय वाक्य के प्रारंभ में प्रयोग किए जाते हैं। याद रखिएगा, वाक्य के प्रारंभ में ये प्रयोग किए जाते हैं शब्द। आइए मन के विभिन्न भावों को प्रकट करने के कुछ विस्मयादि बोधक शब्द जान लेते हैं।
जैसे कि हर्ष बोधक, उसके लिए शब्द आते हैं आहा, आहा, वाह वाह, धन्य धन्य। विस्मय बोधक के लिए आने वाले शब्द हैं हैं, अरे, ओहो, बाप रे बाप। साथ में आपके फेस के हाव भाव भी बदलेंगे। शोक बोधक शब्द होते हैं हाँ, ओह, हाय, आह। और भय बोधक शब्द होते हैं बाप रे, उई माँ। घृणा बोधक शब्द होते हैं थू, थत, छी छी, धिक्कार है। और स्वीकृति बोधक शब्द होते हैं हाँ हाँ, ठीक, अच्छा। क्रोध बोधक शब्द हैं चुप, अबे, धत। और आशीर्वाद बोधक शब्द हैं चिरंजीवी रहो, जीते रहो। इसी तरह संबंध बोधक शब्द होते हैं सुनो, अजी, अरे। और प्रशंसा बोधक शब्द होते हैं वाह, शाबाश, अति सुंदर। तो बच्चों ये जान लेते हैं कि विस्मयादि बोधक शब्दों का अन्य प्रयोग कैसे होता है, उसको जानना भी बेहद जरूरी है। जैसे कि वाक्य हैं, हम जानेंगे कुछ, जैसे हाँ मैं अवश्य जीत जाऊंगा, खबरदार जो मेरी चीजों को हाथ लगाया, हे राम हम सबकी रक्षा करो, सुनो आज शाम तुम क्या कर रहे हो, सावधान यह दुर्घटना संभावित क्षेत्र है, क्यों मीना से जरा काम भी नहीं हो सकता, धत सारे काम का सत्यानाश कर दिया, बचाओ बचाओ नरेश मुझे मार रहा है, छी छी यहाँ कितनी गंदगी है, बाप रे बाप इतना बड़ा सांप। इन वाक्यों में जो प्रथम शब्द आए हैं उसके बाद विस्मयादिबोधक शब्द जरूर लगाना है। हाँ, इसमें याद रखने वाली बात भी है। अब वो बात यह है कि कभी-कभी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया शब्दों का प्रयोग भी विस्मयादिबोधक के रूप में किया जाता है। जैसे संज्ञा शब्द होंगे जैसे शिव शिव राम राम, ये भी संबंध बोधक में आए हैं। सर्वनाम शब्द हैं जैसे कैसा, क्यों, क्या। विशेषण शब्द है जैसे सावधान, सुंदर। ऐसी क्रिया शब्द है हट, जा जा, बचाओ बचाओ, ये शब्द भी विस्मयादिबोधक के रूप में प्रयोग में आते हैं। अब बढ़ते हैं बच्चों हम निपात की ओर। निपात क्या है, आइए चित्र के माध्यम से जानें, उसके अनुसार एक अनुच्छेद पढ़ लेते हैं। चित्र में एक बच्ची कह रही है सब कुछ मैंने ही किया है। इस वाक्य में जो शब्द है कि मैंने के बाद प्रयुक्त होकर इस पर विशेष बल दे रहा है, यानी कि मैंने ही किया है, मैंने के बाद ही आया है, अतः यह शब्द निपात है। ये मैंने शब्द को विशेष पावर दे रहा है, बल दे रहा है। तो निपात की क्या परिभाषा है? जो अविकारी शब्द वाक्य में किसी पद या शब्द के बाद लगकर उसे विशेष बल प्रदान करते हैं उन्हें निपात कहते हैं। जैसे कुछ प्रमुख निपात शब्द हैं ही, केवल, तो, भर, तक, मात्र आदि। ये सब क्या है? निपात शब्द।
तो बच्चों, अभी हमने सारे अवयव पढ़े, लेकिन एक बार आपके अभ्यास के लिए इस अध्याय को दोहरा लेते हैं। जिन शब्दों में लिंग, वचन और कारक के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, उन्हें अविकारी शब्द या अवयव कहते हैं। अविकारी शब्द पाँच प्रकार के होते हैं: क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक और निपात। जो अविकारी शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण शब्द कहते हैं, और जो अविकारी शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों के साथ आकर उनका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से बताते हैं उन्हें संबंध बोधक शब्द कहते हैं। जो अविकारी शब्द दो शब्दों, वाक्यांशों या वाक्यों को जोड़ते हैं उन्हें समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। और जो अविकारी शब्द विस्मय, शोक, हर्ष, भय आदि मनोभावों को प्रकट करते हैं उन्हें विस्मयादि बोधक शब्द कहते हैं। जो अविकारी शब्द वाक्य में किसी पद या शब्द के बाद लगकर उसे विशेष बल प्रदान करते हैं उन्हें निपात कहते हैं। तो बच्चों, ये तो हमने पढ़ा अवयव के बारे में। हमने इसमें सारे अवयव जाने: क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक और निपात, और इनके भेद भी हमने समझे और इनका प्रयोग कैसे किया जाता है ये सब जानकारी हमने इस पाठ के जरिए आपको समझाई है। उम्मीद करती हूँ ये पाठ आपको अच्छे से समझ आया होगा, लेकिन लगातार अभ्यास करने से ही आप इस पाठ को अच्छे से समझ पाएंगे। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।